हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और आज हम बहुत इंपॉर्टेंट विषय पे बात करने वाले हैं। और विषय कौन सा है? तो विषय है UPTET के बारे में। UPTET को लेकर बच्चे बहुत परेशान हैं कि UPTET का जो NOTIFICATION है कब आएगा, कब इसका एग्ज़ाम होगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने बीएड कर लिया है या बीएड के लास्ट ईयर में हैं, बीपीएड, डीपीएड, ये जितनी भी परीक्षाएँ हैं, बीटीसी, इन सब के बाद अगर आप अध्यापक बनना चाहते हैं बेसिक एजुकेशन में, चाहे जूनियर में, उसके साथ साथ अब तो हाँ जो बीएड करे हुए बच्चे हैं वो एलटी ग्रेड और टीजीटी पीजीटी में भी फॉर्म भर सकते हैं। तो टीजीटी वगैरह में भी अब tet जो है अनिवार्य हो गई है, ठीक है। बहुत सी ऐसे NOTIFICATION आप देख लीजिएगा, आता है, ठीक है। तो उन बच्चों को जब UT, UPTET पास कर लेंगे तो उनकी एक सीढ़ी जो है वो पार करने वाली कंडीशन हो जाएगी। उसके बाद सुपर tet होगा अगर प्राइमरी में वैकेंसी निकलेंगी तो, यूपी की बात कर रही हूँ मैं, प्राइमरी में वैकेंसी निकलेंगी तो क्या होगा, तो सुपर tet होगा। तो पहले भाई UPTET का एग्ज़ाम तो हो उन बच्चों के लिए, सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर ये है। तो बच्चे परेशान है, पता नहीं कब आएगा UPTET का NOTIFICATION, और बहुत दिनों से आया भी नहीं है। अक्सर आपको सुनने को मिल जाता होगा जो भी बच्चे बीएड करे हुए हैं, इसीलिए परेशान है कि गवर्नमेंट पता नहीं UPTET का जो NOTIFICATION है कब तक निकालेगी। तो अब जो है आप लोगों के लिए एक रोशनी दिखी है। जी हाँ, शिक्षा सेवा चयन आयोग कराएगा UPTET, ये आपको दिख रहा होगा। अब ये शिक्षा सेवा चयन आयोग क्या है, क्योंकि इस जो शिक्षा से रिलेटेड आयोग हैं अपने अपने विभाग को लेकर, यानी कि माध्यमिक शिक्षा, हायर के लिए, बेसिक के लिए सबके आयोग बने होंगे, तभी तो ये भर्तियां हुई हैं। तो ये कौन सा आयोग आ गया, इसके बारे में पूरी जानकारी दूंगी आपको दोस्तों। वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। ये जो आयोग है वो नया आयोग बन रहा है, गवर्नमेंट इस आयोग को बना रही है। और ये कौन सा आयोग है, ये है प्राइमरी से लेकर हायर तक के अध्यापकों की जो भर्ती होगी, चाहे वो प्राइमरी स्कूल हो और चाहे वो टीजीटी, पीजीटी और हायर एजुकेशन के साथ साथ जो मुस्लिम कॉलेज और विद्यालय होते हैं, इसके साथ साथ जो अब अटल, अटल योजना के तहत जो आवासीय विद्यालय बन रहे हैं उनके अध्यापकों की भर्ती को लेकर कोई भी भर्ती हो, उसके साथ साथ UPTET सब का जो NOTIFICATION जारी यही आयोग करेगा। और जितने भी अभी आयोग हैं अलग-अलग डिपार्टमेंट के अलग-अलग भर्ती प्रक्रिया के, शिक्षक भर्ती प्रक्रिया के अलग अलग लेवल वाली, उन सब में, उन सबको ये अपने आप में मर्ज कर लेगा, यानी कि सिर्फ एक ही आयोग बनेगा। कब तक, कब तक बनेगा भाई, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगी। पूरी न्यूज़ यहाँ पर मैं आपको देखो बता रही हूँ, ये न्यूज़पेपर में है और उसके साथ साथ इससे संबंधित वीडियो चैनल पर भी हैं कि ये जो नए आयोग बनने की प्रक्रिया है ये कब तक होना है, कैसे होना है। ये आज तक जो था बिल्कुल डम लग रहा था, लेकिन जो हायर एजुकेशन में भर्ती निकली थी U P H E S C के द्वारा अशासकीय महाविद्यालयों में, तो उन बच्चों ने जो है रिट दायर की थी क्योंकि उनके फॉर्म बहुत टाइम के भरे हुए, एग्ज़ाम नहीं हो रहा था। तो उन्होंने कहा कि हमारा एग्ज़ाम पता नहीं कब तक होगा, तो जो इस समय आयोग है उसी से एग्ज़ाम कराइए, नया आयोग आपका पता नहीं कब तक बनेगा। तो हाई कोर्ट ने जो है उस इस प्रक्रिया को तेज़ करने के लिए और फटकार लगाई कि आप या तो अपना आयोग जल्दी से जल्दी बना लीजिए नया वाला, जो आप कह रहे हैं कि प्राइमरी से लेकर हायर तक की शिक्षकों की भर्ती हम सिर्फ एक आयोग से करना चाहते हैं, गवर्नमेंट से कहा। और अगर नहीं बन पा रहा है तो सबका पुराने आयोग से भैया NOTIFICATION निकालिए, बच्चों को जॉब की ज़रूरत है। तो इसीलिए ये नया आयोग जो है, इसकी भर्ती प्रक्रिया जो है अब नए आयोग से होगी, किसी भी शिक्षक की हो। लेकिन यहाँ पर एक बात मैं आपको बता दूँ, गवर्नमेंट यानी कि जो जी जी आई सी होता है, ठीक है, जी आई सी आपने देखा होगा, government inter college, government girls inter college, G D C होता है गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, जो गवर्नमेंट से रिलेटेड, टोटली गवर्नमेंट से रिलेटेड है, उनकी भर्ती ये आयोग नहीं करेगा। उनकी भर्ती यूपी पीसीएस यानी कि यूपी पीएससी जिसे कहते हैं उसके थ्रू होगी। ये उनकी भर्तियों की बात है, उनके लिए आयोग बन रहा है जिनका अनुदान जो है पूरा गवर्नमेंट देती है, टीचर्स की सैलरी गवर्नमेंट देती है, टीचर जो गवर्नमेंट के नियम कानून है वही चलते हैं उन कॉलेजेस में, लेकिन मैनेजमेंट उनका ही होता है जिन्हें आप एडेड कॉलेज कहते हैं, आपने सुना होगा है ना, एडेड कॉलेज होते हैं। तो उनकी तो उनकी बात मैं कह रही हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर पूरा लिखा है, देखिए, बेसिक से लेकर उच्च और तकनीकी शिक्षा के एडेड विद्यालयों में शिक्षकों की भर्ती के लिए राज्य शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन किया जा रहा है। एक ही आयोग बनेगा बेसिक से लेकर हायर तक की भर्ती के लिए अध्यापकों की। अब यही आयोग उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा UPTET भी कराएगा, साफ लिखा है। इसके अलावा प्रदेश भर में नवोदय की तर्ज पर शुरू हो रहे अटल आवासीय विद्यालय में शिक्षक भर्ती भी इसी आयोग के अनुसार ही होगी। ठीक है, सब कुछ इसी आयोग के अंतर्गत आने वाला है। इसका प्रारूप पिछले हफ्ते हुई सदस्यों की बैठक में शामिल कर लिया गया है, क्योंकि हाई कोर्ट में केस गया था इसको लेकर।
आयोग के गठन का काम बहुत तेज़ी से हो गया क्योंकि 24 जुलाई हाई कोर्ट ने डेट लगाई है, 24 जुलाई को अगली सुनवाई है। तो गवर्नमेंट सोच रही है कि उससे पहले हम आयोग का अपना मोस्ट ऑफ द जो वर्क है वो ज़्यादा से ज़्यादा काम उसका कंप्लीट कर लें, जिससे कि अगर हाई कोर्ट के समक्ष पेश हों तो हम बता सकें कि हमने ज़्यादातर काम अपना ख़त्म कर लिया है, थोड़ा सा बचा है वो हम थोड़े दिनों में कर लेंगे, या 24 जुलाई तक पूरा आयोग ये बना भी सकते हैं। ठीक है, तो इनकी अपनी प्रक्रिया बहुत तेज़ी से चल रही है। आसार है अगले माह आयोग अस्तित्व में आ जाएगा। तो बात यहाँ पे वही है, 24 जुलाई डेट लगी हुई है इसलिए, ठीक है। सभी तरह के अशासकीय सहायता प्राप्त आ गया। एडेड विश्वविद्यालयों में शिक्षक की भर्ती के लिए इस आयोग का गठन किया जा रहा है। बारह सदस्यीय कमेटी बन चुकी थी इसकी और पूरा उन्होंने अपना प्रारूप तैयार करके इस मुख्यमंत्री के समक्ष पेश भी कर दिया है। कमेटी ने शिक्षकों की भर्ती का प्रारूप मई के आखिरी हफ्ते में तैयार कर दिया गया है, लेकिन कुछ और प्रारूप शामिल किए गए हैं इसमें। पिछले हफ्ते सदस्यों की बैठक बुलाई गई थी। इस बैठक में UPTET का प्रारूप भी शामिल किया गया है, याद रखिएगा। पिछले कई वर्षों से परीक्षा नियामक प्राधिकारी टीईटी कराता था, ठीक है, पीएनपी के द्वारा होती थी पिछले कई बार से। अब जो है ये आयोग कराएगा। टी पीएनपी से ही बेसिक शिक्षा के स्कूलों की भर्ती होती थी, पीएनपी टीचरों की, प्राइमरी के टीचरों की भर्ती करता था, ठीक है, इनका अपना एक पीएनपी था जिससे प्राइमरी के और ऐसी उच्चतर वालों के लिए वो, हायर वालों के लिए वो था उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग है ना। तो अब ये सब मर्ज हो जाएंगे उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग में। चूँकि शिक्षक भर्ती का काम अब नया आयोग करेगा, इसलिए उसी आयोग को UPTET की जिम्मेदारी दे दी गई है कि भाई जब नया आयोग टीचरों की भर्ती करेगा तो टीईटी भी वही कराएगा। वहीं अटल आवासीय विद्यालयों में शिक्षकों की भर्तियां अभी उत्तर प्रदेश भवन और अन्य सनिर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड के द्वारा हो रही हैं। प्रदेश भर में अटल आवासीय विद्यालय इस वर्ष मंडल स्तर पर शुरू हो रहे हैं, यानी कि मंडल स्तर पर अटल आवासीय एक एक, हर मंडल में एक एक विद्यालय बनेगा। ये वाला आवासीय, जैसे नवोदय का तो क्या होता है हर ज़िले में है, लेकिन इसका क्या होगा, इसका मंडल में। इस आयोग में शिक्षक भर्ती की केंद्रीयकृत व्यवस्था रहेगी, यानी कि एक ही आयोग रहेगा। केंद्रीकृत का मतलब क्या होता है, एक ही जगह, सेंट, बिल्कुल सेंटर्ड कोई चीज़ हो बनी हुई कि हाँ सिर्फ इसी जगह से, चाहे आप बेसिक के टीचर बना लीजिए इसी आयोग से, चाहे आप टीजीटी बना लीजिए, पीजीटी बना लीजिए, हायर एजुकेशन के प्रोफेसर्स बना लीजिए, चाहे अटल आवासीय महाविद्यालय वो स्कूलों में बना लीजिए, इसके साथ मुस्लिम जो कॉलेज वगैरह हैं उनमें बना लीजिए, या जो प्राविधिक होती हैं, जो जो ये प्राविधिक का मतलब समझे जीटीआई वगैरह ये इस टाइप से होती हैं, तो गवर्नमेंट वाली होती है, लेकिन और भी जो प्राइवेट होते हैं जो जूनियर इंजीनियर वगैरह बनने के लिए, उन सब में मेडिकल में भी इवन इसी आयोग के थ्रू भर्तियां होंगी अध्यापकों की। इस चीज़ को ध्यान रखिए। टीईटी भी यही आयोग कराएगा। तो यहाँ पे लिखा है, देखिए, अटल आवासीय विद्यालयों में शिक्षक भर्ती इसी आयोग से होगी। पिछले हफ्ते हुई बैठक में इसका प्रारूप शामिल किया गया है। तो पूरा उन्होंने प्रारूप बनाया है कि कौन कौन से अध्यापक जो हैं हम इस इस अपने आयोग से भर्ती करेंगे। तो उसमें उन्होंने टीईटी को भी जोड़ लिया है, यूपी की टीईटी की बात, टीजीटी नहीं टीईटी, टीजीटी तो है जुड़ा हुआ, टीईटी को भी जोड़ लिया यूपी वाली को। अब यूपी टीईटी का NOTIFICATION तभी आएगा दोस्तों जब ये आयोग बन जाएगा। अब आप ये सोचिए कि इस आयोग को बनने में कितना समय लगता है। लेकिन जिस हिसाब से हाई कोर्ट में इसका केस है, 24 जुलाई डेट लगी हुई है, मैं आपको बता दूं तो 24 जुलाई डेट लगने का मतलब ये है कि 24 जुलाई तक गवर्नमेंट अपने इस आयोग के कंसर्न में कुछ ना कुछ ज़रूर ये प्रोसेस प्रोग्रेस अपनी दिखाएगी कि हमने इतनी प्रोग्रेस कर ली है। अगर बन नहीं पाया तो वैसे तो पूरे आसार लग रहे हैं कि एक महीने में बन जाएगा, क्योंकि 24 जुलाई, अभी तो 24 जून भी नहीं हुई है, तो इनके पास सफिशिएंट टाइम है, है ना, इसको कैबिनेट के समक्ष रखने का, अधिनियम बनाने का, उसके बाद इसका आयोग बनाने का सारा इनके पास टाइम है, चाहें तो ये कर सकते हैं। और हो भी सकता है कि टीईटी जो है दो तीन दो एक दो महीने में ही जैसे ही आयोग बन जाए तुरंत ही NOTIFICATION आ जाए, और जिनका एग्ज़ाम शेड्यूल्ड है उनका एग्ज़ाम भी हो जाए। जैसे कि विज्ञापन संख्या इक्यावन का असिस्टेंट प्रोफेसर का है, टीजीटी पीजीटी के फॉर्म भरे हुए हैं भाई, वो भी उन, उनका उनका एग्ज़ाम भी हो जाए, उसके साथ टीईटी भी आ जाए, क्योंकि बेसिक में भी टीचर्स की जो है पता है बहुत सारे पद खाली हैं, तो उनकी भी भर्ती प्रक्रिया ज़रूर होगी। ठीक है, निश्चिंत रहिए। इसलिए आप टीईटी की अपनी तैयारी में लगे रहिए, जल्दी से जल्दी टीईटी का जो है यूपी टीईटी का NOTIFICATION आ सकता है जैसे ही आयोग बन जाएगा। तो पूरी मैंने आपको यहाँ पे जानकारी दी है यूपी टीईटी कब तक होने की संभावना है, आप समझ जाइए। इसमें पूरा लिखा हुआ है कि एक महीने 24 जुलाई तक तो आपको वेट करना ही करना है, ठीक है। तो उसके बाद देखते हैं क्या होगा। जो भी न्यूज़ आएगी मैं आपको अपडेट करती रहूँगी दोस्तों। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, जिससे कि आपको जो है पूरी अपडेटेड नॉलेज मिलती रहे, जिससे कि आप अपनी आगे की आपको गतिविधि, आगे का क्या आपको शेड्यूल बनाना है वो लेकर चलें। तो मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों। दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा दोस्तों।